क्या आपके फ़ोन का कैमरा भी ओपन नहीं हो रहा है? जब भी आप अपने फ़ोन के कैमरा को ओपन करने जा रहे हैं, क्या आपको भी कुछ ऐसा एरर देखने को मिल रहा है? Camera busy, camera unable to start, if this repeats please power off your phone and restart okay करके एरर आ रहा है। तो ऐसे में आप अपने मोबाइल फ़ोन के कैमरा को ओपन नहीं कर पा रहे हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूंगा, चाहे आपके पास कोई सा मोबाइल फ़ोन क्यों ना हो, Samsung, Realme, Oppo, Vivo, Tecno, Infinix, Motorola, Xiaomi, कोई सा फ़ोन क्यों ना हो, तो अगर आपको भी अपने कैमरा को ओपन करने के टाइम ये एरर आ रहा है तो आज की इस वीडियो में आपको टोटल तीन ऐसी सेटिंग बताने वाला हूँ, जिन तीन सेटिंग्स को एनेबल करने के बाद मैं गारंटी के साथ 101% आपको लाइव प्रूफ के साथ इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आना होगा। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आएंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको पहली सेटिंग करनी होगी। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आना होगा। तो जो भी आपने अपने मोबाइल फोन में डुप्लीकेट कैमरा को इंस्टॉल किया होगा तो उनको डिलीट कर देना है। आपको अपने मोबाइल फोन में एक ही कैमरा रखना है, वो आपके मोबाइल फोन का ओरिजिनल कैमरा रहेगा। तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं, जब भी हम अपने प्ले स्टोर से third party camera app install करते हैं तो उनमें अच्छे छोटे मोटे फिल्टर दिए रहते हैं, तो उन चक्करों में प्ले स्टोर से third party camera app install करते हैं, जैसे कि ब्यूटी प्लस आ गया, एच डी कैमरा आ गया, तो उन कैमरा के थ्रू कभी कभी हमारे मोबाइल फोन में वायरस आ जाता है, तो जिसके चलते आपको कैमरा में ये सब प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। तो आपको क्या करना है, आपको उन सभी थर्ड पार्टी कैमरा ऐप को अनइंस्टॉल कर देना है, डिलीट कर देना है। आपको अपने मोबाइल फोन में एक ही कैमरा रखना है, वो आपके मोबाइल फोन का ओरिजिनल कैमरा रहेगा। तो ये आ गई सेटिंग नंबर फर्स्ट। अब आपको अपने मोबाइल फोन में दूसरी सेटिंग करनी होगी। आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद यहाँ पर आपको सेटिंग्स को ओपन कर देना होगा। तो जैसे ही आप सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो आपके सामने भी कुछ ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको पहला भी नहीं, दूसरा भी नहीं, तीसरा ऑप्शन होगा ऐप्स एंड नोटिफिकेशन। हो सकता है आपके मोबाइल फोन में मैनेजमेंट ऐप, ऐप इन्फो या ऐप लिस्ट का आइकन दिख रहा हो। तो कहने का मतलब है आपको अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी एप्लीकेशन को निकाल के लाना है। तो जैसे ही आप भी अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी एप्लीकेशन को निकालेंगे तो आपके सामने भी कुछ ऐसा इंटरफेस निकल के आएगा। तो यहाँ पर आपको करना है सी ऑल के ऐप्स पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपके मोबाइल फोन की सारी की सारी एप्लीकेशन आ जाएंगी। अब यहाँ पर आपको अपने मोबाइल फोन के ओरिजिनल कैमरा को निकाल के लाना है। जैसे कि मैंने आपको वीडियोस के शुरू में ही बताया था, डुप्लीकेट कैमरा को आपने अनइंस्टॉल कर देना है, डिलीट कर देना है। आपको अपने मोबाइल फोन में ओरिजिनल कैमरा रखना है, तो उस कैमरा को आपने यहाँ पर निकाल के लाना है। तो जैसे ही आप उस कैमरा को निकाल के लाएंगे तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा notification, permission, storage and cache, mobile data and wifi, advance. तो आपको स्टोरेज एंड केची के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप स्टोरेज एंड केची के आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे, क्लियर स्टोरेज का, क्लियर केची का। तो आपको हरगिज़ यहाँ पर पहले क्लियर स्टोरेज नहीं करना है, आपको पहले क्लियर केची करना है। तो जैसे ही आप क्लियर केची करेंगे उसके बाद आपको दो सेकंड के बाद जो क्लियर स्टोरेज करना है, एक दो, दो सेकंड के बाद आपको क्लियर स्टोरेज के आइकन पर क्लिक करना है, आपको ओके कर देना है। तो जैसे ही आप क्लियर स्टोरेज और क्लियर केची कर लेंगे उसके बाद आपको एक स्टेप बैक करना है। तो यहाँ पर आपको फोर स्टॉप के आइकन पर क्लिक करना है, तो यहाँ पर आपको ओके कर देना है। तो फोर स्टॉप को ओके करने से ये बेनिफिट होगा, जो भी आपके कैमरा में छोटे मोटे ग्लिच आ रहे होंगे तो ऑटोमेटिकली सॉल्व हो जाएंगे। तो जैसे ही आप फोर स्टॉप करेंगे उसके बाद बैक आना है, बैक आने के बाद ये आ गई दो सेटिंग। अब आपको लास्ट एंड फाइनल सेटिंग, सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी होगी। आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद जो भी ऑन ऑफ वाला बटन है इसको लॉन्ग प्रेस करना होगा। तो जैसे ही आप लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन होंगे, इमरजेंसी का, लॉकडाउन का, पावर का। तो आपको पावर वाले आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप पावर वाले आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन आएंगे, पावर ऑफ का, रिस्टार्ट का। तो आपको अपने मोबाइल फोन को एटलीस्ट एक बार रिस्टार्ट कर देना है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूंगा, रिस्टार्ट करने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। तो रिस्टार्ट करने से सिर्फ आपकी सेटिंग रिसेट होती है, बाकी आपके मोबाइल फोन में डेटा तब डिलीट होता है जब आप अपने मोबाइल फोन को फॉर्मेट लगाते हैं। तो रिस्टार्ट करने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। तो जैसे ही आप रिस्टार्ट कर देंगे तो रिस्टार्ट करने के बाद जैसे ही आप हम कैमरा को क्लिक करेंगे कि हमारे कैमरा की प्रॉब्लम सॉल्व हुई या नहीं, उसको चेक करने के लिए आपको कैमरा को ओपन करना है। तो।